Hello guys, Stock Market News में आप सभी का स्वागत है। आज ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई, बात करेंगे HDFC के क्वार्टर फोर्थ के नतीजों के बारे में। चूँकि इनके नतीजे आज की तारीख में आए हैं और इनके quarter fourth March financial year 2020 के नतीजों में मुनाफे में तकरीबन 22% की गिरावट है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। चूँकि इन्होंने जो अपना मुनाफा दिखाया है वो तकरीबन 2233 करोड़ के लगभग है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो डिविडेंड दिया है वो अपने आप में बहुत ही शानदार है, तकरीबन इक्कीस रुपये प्रति शेयर के लगभग। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले साल सेम क्वार्टर में तकरीबन इनका मुनाफा जो था वो 2862 करोड़ के लगभग था। अब यहाँ पर तकरीबन तकरीबन अगर आप देखेंगे तो 21.97% के लगभग गिरावट है नेट Profit में इस क्वार्टर में। अब यहाँ पर जो मुनाफा है उसमें कमी आने के कई कारण हैं। चूँकि अगर हम डिविडेंड इनकम की ही बात करते हैं तो वो इस क्वार्टर में महज 2 करोड़ के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि देखेगा पिछले साल सेम क्वार्टर में तकरीबन 537 करोड़ के लगभग आपको देखने के लिए मिला था। वहीं देखिए profit on sales of investment की अगर हम बात करते हैं तो इस क्वार्टर में ये महज 2 करोड़ के लगभग है, जो पिछले साल सेम क्वार्टर में तकरीबन 321 करोड़ के लगभग थी। वहीं आगे चलते हैं और चीज़ों को थोड़ा सा और देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी जो नेट इंटरेस्ट इनकम है इस क्वार्टर में वो तकरीबन 17% के लगभग बढ़ी है, जो कि देखेगा 3780 करोड़ के लगभग है, जिसको अगर आप कंपेयर करेंगे पिछले साल के सेम क्वार्टर से तो देखेगा आपको ये 3238 करोड़ के लगभग देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है, यानी कि नतीजे काफ़ी पॉजिटिव हैं। आप ऊपर की जो दो चीज़ें हैं profit on sales of investment को लेके और देखिएगा डिविडेंड इनकम को, उसको आप इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि मेन चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर देखिएगा नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स और देखिएगा नेट इंटरेस्ट इनकम होती है, जो मुझे काफ़ी ठीक देखने के लिए मिल रही है। अगर आप नेट इंटरेस्ट मार्जिन की बात करेंगे इस क्वार्टर में तो ये तकरीबन आपको 3.4% के लगभग देखने के लिए मिलेगा, जो कि देखेगा सेम क्वार्टर में पिछले साल 3.3% के लगभग था, यानी कि ये भी कहीं ना कहीं जस्टिफाई है। तो आगे देखते हैं चीज़ों को, तो यहाँ पर ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग लोन जो है मार्च इकतीस, इकतीस 2020 में, तो ये तकरीबन आपको 8,908 करोड़ के लगभग खड़े हुए दिखाई पड़ेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका देखिएगा ये जो तकरीबन ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग लोन है वो 1.99% के लगभग है, जो कि इनका लोन पोर्टफोलियो है। वहीं non performing loan of individual portfolio तकरीबन 0.95% के लगभग खड़ा हुआ दिखाई पड़ रहा है। वहीं देखिए नॉन इंडिविजुअल, अ, पोर्टफोलियो जो है वो तकरीबन 4.71% के लगभग देखने के लिए आपको मिलेगा।
वहीं अगर लास्ट ईयर में अगर हम कंपैरिजन करते हैं ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट को, तो देखिए इस क्वार्टर में तकरीबन 1.18% के लगभग आपको ये देखने के लिए मिलेगा। वहीं individual gross non performing asset जो है वो तकरीबन आपको 0.70% के लगभग देखने के लिए मिलेगी। वहीं नॉन इंडिविजुअल एनपीए की अगर हम बात करते हैं तो वो तकरीबन 2.34% के लगभग आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। वहीं देखिए कंपनी का जो प्रोविजन है वो तकरीबन 10,988 करोड़ के लगभग आपको 31 मार्च तक देखने के लिए मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर एक जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है उससे ऊपर जाकर इनका प्रोविजन है जो कि तकरीबन यहाँ पर होना चाहिए 6,800 करोड़ के लगभग। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चूंकि यहाँ पर जिस तरीके से रिकवरी एफर्ट्स हैं HDFC के, वो अपने आप में देखिएगा जिस तरीके से हर्ट हुए हैं उसका कारण क्या है, देखिएगा वो है इंडिविजुअल नॉन परफॉर्मिंग लोन्स, जिसके कारण हमको यहाँ पर रिकवरी जो है वो काफ़ी अधूरी देखने के लिए मिली है मार्च में, जिसका कारण हमको कहीं ना कहीं मालूम है जिस तरीके से अभी एक क्रिटिकल सिचुएशंस बनी है उसमें कहीं ना कहीं इंडिविजुअल नॉन परफॉर्मिंग लोन्स का बढ़ना कोई बहुत ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम समझ नहीं सकते। वहीं आगे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो यहाँ मोनेटोरियम लगाया गया है आरबीआई के द्वारा, देखिए उसके कारण भी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका इम्पैक्ट इनकी प्रॉफिटेबिलिटी पर डेफिनेटली पड़ा है और जो कि कहीं ना कहीं जस्टिफाइड है। इसलिए मुझे लगता है कि यहाँ पर जो ओवरऑल नतीजे हैं वो इतने ख़राब नहीं हैं। अगर इनकी शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर प्रमोटर्स जो हैं डेफिनेटली उनके पास यहाँ पर किसी तरीके के स्टेक्स मौजूद नहीं है। एफ एफ आईज यहाँ पर मेजोरिटी स्टेक होल्डर है जिसके पास तकरीबन 70.88% के लगभग स्टेक्स मौजूद हैं। इस चीज़ को आप यहाँ देख सकते हैं मार्च 2020 के लगभग। अब चूंकि यहाँ पर देखिएगा म्यूचुअल फंड्स की जो स्टेक्स हैं यहाँ पर वो तकरीबन 9.52% के लगभग हैं, यानी कि यहाँ पर सीधे तौर पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर इन्होंने अपने स्टेक्स बढ़ाए हैं क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर्थ में। अब वहीं पर अगर एफ एफ आईज को अगर आप देखेंगे तो इन्होंने तकरीबन 1.87% के लगभग अपनी हिस्सेदारी कम करी है क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर्थ में। इसी वजह से हमको 70.88% के लगभग देखने के लिए मिल रही है इनकी हिस्सेदारी। इंश्योरेंस कंपनीज ने भी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है तकरीबन 0.77% के लगभग, जो कि 8.06% के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगा। इंडिविजुअल नॉन, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करें तो देखिएगा यहाँ पर 0.48% के लगभग इनकी हिस्सेदारी बढ़ी है, जो कि 11.08% के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगी। वहीं अदर डी आईज की बात करते हैं तो इन्होंने भी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है, जो हमको इस क्वार्टर में 0.46% के लगभग देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पर मेजॉरिटी स्टेक होल्डर्स आपके एफ एफ आईज हैं, तकरीबन 37 स्कीम्स लगी हुई हैं म्यूचुअल फंड्स की। तकरीबन यहाँ पर सत्रह सौ के लगभग आपकी एफ एफ आईज ने अपना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट किया हुआ है। अब चलते हैं देखिएगा यहाँ पर nse पर। अब nse पर जो क्लोजिंग प्राइस है वो तकरीबन पंद्रह सौ सोलह रुपए के लगभग है, जहां पर देखिएगा 6672 के लगभग क्वांटिटी, क्वांटिटी अभी भी बाइंग में लगी हुई थी। लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर एक करोड़ बीस लाख से ज़्यादा यहाँ पर क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, बासठ लाख से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर हुई है, जो तकरीबन आपको यहाँ पर 51.93% के लगभग डिलीवरी क्वांटिटी देखने के लिए मिलेंगी ओवरऑल ट्रेड की, जो कि काफ़ी शानदार है। इस चीज़ को आप यहाँ पर देखकर समझ सकते हैं। वहीं अगर हम बात करेंगे ऑप्शन चेन की, तो देखिए ऑप्शन चेन पर हमारा रेजिस्टेंस कहां पर है, इस चीज़ को हमको देखना है। बहरहाल यहां पर हमारा जो सपोर्ट है वो पंद्रह सौ के लगभग मेरे को देखने के लिए मिल रहा है, जहां पर इकतालीस लाख से ज़्यादा की देखिएगा पुट राइटिंग है, दो लाख चौवन हज़ार से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट पहले से क्रिएट है, जो कि कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पर जो एक मजबूत रेजिस्टेंस है वो कहीं ना कहीं आपको सोलह सौ के लगभग देखने के लिए मिलेगा, जहां पर देखिएगा two lakh fifty nine thousand से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट है और पचपन थाउजेंड, पचपन हज़ार से ज़्यादा की देखिएगा कॉल राइटिंग देखने के लिए मिलेगी सोलह सौ पे, यानी कि इसका सपोर्ट तकरीबन पंद्रह सौ के लगभग है और रेजिस्टेंस देखिएगा थोड़ा सा हमको जो देखने के लिए मिल रहा है वो सोलह सौ के लगभग है। तो यहाँ पर ये सिचुएशन अभी बनी हुई है जिसको हमको कहीं ना कहीं सही तरीके से समझना है, क्योंकि यहाँ पर जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो टेक्निकल चार्ट पर आपको ज़रूर समझनी चाहिए। देखिए ये Stock अपने आप में एक मल्टी बैगर है जो दो हज़ार नौ से कहीं ना कहीं मल्टी बैगर बनता हुआ हमको दिखाई पड़ा है, जिसको मैं आपको दिखा भी देता हूं। तो देखिए आप पीछे अगर जाएंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि मल्टी बैगर Stock बना था दो हज़ार नौ के लगभग, जहां पर आपको यहां पर एक इन्वर्टेड ट्रायंगल पैटर्न देखने के लिए मिलेगा। यहां पर देखिएगा जब हमारी ट्वेंटी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन यानी कि इस रेड लाइन ने हमारी देखिएगा ब्लू लाइन जो कि टू हंड्रेड एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है उसको कट किया और यहाँ पर देखिएगा पहला सिग्नल मिला। दूसरा बार जब इसने नीचे से कट किया और एक बाइंग का सिग्नल यहाँ पे जनरेट हुआ। तो देखिए आप इस चीज़ को यहाँ समझ सकते हैं कि किस तरीके से इन्वर्टेड ट्रायंगल पैटर्न यहाँ पे बनता है, यानी कि ट्वेंटी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन टू हंड्रेड को ऊपर से कट करती है तो यहाँ पर एक सेल का सिग्नल डेवलप होता है। उसके बाद देखिए जब यही रेड लाइन दोबारा से नीचे से कट करती है ब्लू लाइन को, यानी कि टू हंड्रेड एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन को, तो वहाँ पर एक बाइंग का सिग्नल बनता है जो कि बताता है कि Stock आगे चल के एक मल्टी बैगर साबित होगा। तो आप देख सकते हैं कि आगे चल के ये मल्टी बैगर साबित हुआ और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसने हमको एक बढ़िया रिटर्न्स यहाँ पर कमा कर दिए हैं। लेकिन अब सिचुएशन क्या है देखिएगा, सिचुएशन अब ये है कि यहाँ पर बेसिकली एक एग्जिट की ज़रूर बनी थी। यहाँ पर एक सिचुएशन जब इसने देखेगा ट्वेंटी एक्सपोनेंशियल ने फिफ्टी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन को देखेगा कट किया, यानी कि यहाँ पर जिन लोगों ने यहाँ पे होल्ड यहाँ पर अपनी पोजीशन बनाई होगी वो डेफिनेटली यहाँ पर निकले होंगे। और उसके बाद देखिएगा अब यहाँ पर अगर फर्दर देखिएगा यहाँ पर क्रॉसओवर होता है, यानी कि यहाँ पर हमारी ट्वेंटी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन आगे चल के हमारी ब्लू लाइन को कट कर देती है, तो वहां पर एक सेल का सिग्नल डेवलप होगा।
यानी कि लोग यहाँ पर शॉर्ट करेंगे। और उसके बाद फर्दर हमारी जब ये रेड लाइन देखिएगा दोबारा से यहाँ पर इस ब्लू लाइन को कट करेगी और एक इन्वर्टेड ट्रायंगल पैटर्न बनाएगी, तब यहाँ पर ये Stock दोबारा से एक मल्टीबैगर Stock होगा। बहरहाल मैं आपको भी एक बात बताना चाहूँगा कि अभी ये मल्टीबैगर Stock ही है, क्योंकि यहाँ पर अभी ये जो 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है इसने 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन को कट नहीं किया है, यानी कि मल्टीबैगर होने का पहला स्टेप भी अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो इन चीज़ों को आपको समझना है। तो यहाँ पर मुद्दा यह है कि हो सकता है कि यहाँ पे कुछ दिनों के बाद आपको फिर से गिरावट देखने के लिए मिले। बहरहाल यहाँ पर कंपनी ने कोशिश करी है इक्कीस रुपये प्रति शेयर के लगभग डिविडेंड देके, जिससे देखिए देखिए डिविडेंड देना अपने आप में काफ़ी अच्छा होता है। अगर कंपनी डिविडेंड नहीं देगी तो डेफिनेटली उनका जो शेयर प्राइस है वो गिर भी सकता है। तो यहाँ पर अपने शेयर प्राइस को बचाने के लिए ये सब चीज़ें करी जा रही हैं, तो इस चीज़ को आपको समझना है। तो डेफिनेटली मैं आपको कहूँगा कि अगर आपके पास अभी ये नहीं है तो अभी इसमें एंटर करने की गलती ना करें, क्योंकि यहाँ पर अभी हो सकता है कि हमको पहला सिग्नल मिले, उसके बाद यहाँ पर एक गिरावट हमको देखने के लिए मिले, क्योंकि यहाँ पर अभी मार्केट जो है उसमें देखिएगा ओवरऑल सेंटिमेंट्स गिरावट के ही हैं और गिरावट ही आगे चल के कहीं ना कहीं आपको एक मौका देगी कि आप इसमें एक राइट पोजीशन पे एंटर कर पाएँ और एक अच्छा मुनाफा बना पाएँ। तो चलिए इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन इसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में शेयर करना मत भूलेगा। चलिए थैंक यू।